जैई श्रीमन नारायन जो टिपणी मैं देने जा रहा हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टु वेनु गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है अध्धाय बारा भक्ति योग श्लोक सत्रा यो ना हृष्यती न द्वेष्टी न सोचती न कांक्षती सुभा सुभा परित्यागी भक्ति मान यसा में प्रियाहा वूम श्रीक्रिष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को भक्ति योग सिखा रहे हैं परमात्मा कह रहे हैं हे अर्जुन वेभग जो संसारिक सुखों में प्रसंद नहीं होते जिन से आमतोर पर सारा संसार आनंदित होड़ता है वे भक्त जो सांसारिक दुखों से निराज भी नहीं होते हैं जिससे आमतोर पर सारा संसार निराज हो उटता है सारी दुनिया विलाप करती है पर भक्त किसी भी लाप की लालसा नहीं रखती है जिनकी लालसा आमतोर पर पूरी दुनिया रखती है वे भक्त जो सभी अच्छे और बुरे को त्याग देते हैं और जो भक्त मुझे प्रेम पुर्ण भक्ती प्रदान करते हैं वे मुझे अत्यन्त प्री हैं इस प्रकार श्रीक्रिष्ण परमात्मा यास पस्ट कर रहे हैं की जो लोग फल की इच्छा किये मिना करम करते हुए इन गुणों को धारन करते हैं वे उन्हें बहुत प्रीय हैं आईए श्रीकृष्ण परमात्मा की सिक्षाओं पर ध्यान करें आईए फल की इच्छा किये बिना अपने कर्म करते रहें आईए एक एक करके उन गुणों को अपने अंदर लाने का प्रयास करें और आईए हम श्री कृष्ण परमात्मा के प्रिय बनने का प्रयत्न करें। श्री कृषन परमात्मा या श्रीमन नारायन के प्रती समर्पन करके अपने जीवन को सार्थक बनाने का प्रयतन करते हुए आए हम श्री कृष्ण परमात्मा के शब्दों को श्लोक के रूप में दोराएं यो ना हृश्यति न द्वेश्टि न सोचति न कांक्षति सुभा सुभपरित्यागी भक्तिमान यस्समे प्रियाः श्रीमत भगवत गीता का संपून सार श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याय 18 स्लोक 65 से 70 में 8 कार्य करने के लिए दिया गया है श्रीकृष्ण कहते हैं कि मुझे वे लोग पसंद है जो इन आठो बातों का पालंग करते हैं मैं उन भक्तों की हर प्रकार से रक्षा करूंगा श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवत गीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिशेवचनम्तव जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वैसा ही करूंगा जैसा आप कहेंगे यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सफलताएं और जीत प्रदान की है आईए परमात्मा को वचन दे कि हम इन आठ करमों का पालंग करेंगे ऐसी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है जो परमात्मा को यह सब्द देने से बढ़कर हो मैं कहूंगा कि यह आठ प्रत्याएं हमें करनी चाहिए कृपया आप सभी इन्हें अपने दिल और दिमाग में सोचे इस प्रकार श्रीकृष्ण को अपना वचन देते हुए आईए हम सभी श्रीकृष्ण की सुंदर चेहरे को खुशी से चमकते हुए देखें और आनंद का अनुभव करें यह है हमारे आठ वचन हमारा पहला वचन हे श्रीमन नारायन जैसा आपने निर्देश दिया मैं हमेशा आपका ध्यान करूंगा हमारा तीसरा वचन हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कार्य आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्ठी के लिए करूंगा हमारा चोथा वचन हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा था मुझे पूरा विश्वास है कि मैं आपका हूँ और मैं हमेशा अपने हाथ जोड़ूंगा और आपको नमस्कार करूंगा हमारा पांच हुआ वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके शब्द मामे कम सरणम रज़ याद आते हैं जो आपने सिर्फ और सिर्फ आपको ही समर्पन करने को कहा था श्रीमन नारायन मैं केवल आपके प्रती समर्पन करता हूँ हमारा छट्टा वचन हे श्रीमन नारायन मुझे आपके सब्द मा सुचह याद आते हैं कि आप हमें शोक न करने का आस्वाशन दे रहे हैं मैं अब शोक नहीं करूँगा हमारा सात्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता देकर हम सभी परकृपा किये और आशिरवात दिया है मैं कम से कम एक स्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करता हूँ हमारा आठवा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारी मानवता को गीता प्रदान की मैं गीता में आपके दिव्य सब्दों को उन भक्तों तक फैलाने का प्रयाश करूँगा जो गीता से अपरिचित है हमने अभी अभी परमात्मा को आठ वचन दिये है प्रती दिन स्रीमन नारायन को यह वचन देना कि हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहेंगे अपने आप में एक महान पुजा है आए हम उसे अपने अटल विश्वास के साथ अपना वचन दे जिसका अर्थ है श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुशार काले करूँगा सर्वं श्री कृष्णार प्रणनास्तु जै श्रीमन नारायन। सर्वं श्रीमन नारायन। सर्वं श्रीमन में सभी चीजों में ततकाल और सफल परिणाम चाहते हैं। इसे प्राप्त करने के लिए आए प्रति दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायन अस्त्रम का पाठ करें। नारायन अस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायन अस्त्रम वेबसाइट पर जाएं। जो की है www.narayanastram.org और रिजिस्ट्रेशन में अपना नाम और इमेल प्रादान करें। आपके द्वारा प्रादान की गई इमेल पर आपको नारायन अस्त्रम PDF प्राप्त होगा। PDF में एक रमायन स्लोक, एक गीता स्लोक और एक विश्णु नाम है। इन में से तीन को एक साथ मिलकर नारायन अस्त्रम कहा जाता है। हर किसी को इन स्लोकों का एक अलग संयोजन मिलता है। जब 24,000 भगतों के साथ हर कोई प्रति दिन अपने नारायन अस्त्रम को पढ़ते या सुनते हैं। संपूर्ण रमायन परायन की एक माला, श्रीमत भगवत गीता परायन की 33 माला, श्री विश्णु सहस्त्रणाम स्त्रोत परायन की 24 माला प्रति दिन पूर्ण होती है। यह इतना उलेखनी है और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से सामने आता है। इसलिए आप और आपके परिवार के सदश्य तुरंत जाएं और अपना नारायन स्त्रम पराप्त करें। जै श्रीमन नारायन।